Bismillahirrahmanirrahim. Myself Engineer Muhammad Rashid, Department of Civil Technology, Government College of Technology, Multan. Our subject is Civil Engineering Drawing and AutoCAD.
आज का जो हमारा लेक्चर है प्रैक्टिकल के बारे में है। प्रैक्टिकल जो हमारा टाइटल है draw a plan and cross section of soakage pit having internal diameter ten feet three inches consisting on horizontal filter. एक Soakage pit का PLAN एंड CROSS SECTION बनाना है जिसका इंटरनल डायमीटर यानी अंदरूनी जो उसका कतर है वो दस फुट तीन इंच होगा और इसमें जो फिल्टर बनाया जाएगा वो आपका उफकी होगा। बेसिकली Soakage pit को दो तरीक़ों से बनाया जा सकता है। उसमें एक में हॉरिजॉन्टल फिल्टर यूज़ किया जाता है और दूसरे जो कंस्ट्रक्शन का तरीकाकार है उसमें वर्टिकल यूज़ किया जाता है। तो आज के इस प्रैक्टिकल में हम हॉरिजॉन्टल फिल्टर बनाए बनाएंगे अपनी Soakage pit में और इसका PLAN एंड CROSS SECTION बनाएंगे। तो प्रैक्टिकल स्टार्ट करने से पहले इनिशियल कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं। सबसे पहले आपने जो पेपर साइज यूज़ करना है वो आपकी क्वार्टर साइज ड्राइंग शीट होगी और उस ड्राइंग शीट को आपने वर्टिकली प्लेस करना है अपनी ड्राइंग टेबल्स के ऊपर, इस इस डायरेक्शन में करना है, हॉरिजॉन्टली नहीं करना, वर्टिकली करना है। और उसमें draw a plan of soakage pit, soakage pit का आपने ये PLAN ड्रा करना है। उसके बारे में उसके बाद draw a cross section of soakage pit, soakage pit का आपने ये ए ए पे CROSS SECTION कट करके ये ड्रा करना है। और स्केल आपने अप्रोप्रिएट अपने पेपर साइज के मुताबिक चूज कर लेना है। ये रफली मैं आपको बता रहा हूँ, अप्रोक्सीमेटली आपका जो स्केल आएगा one feet is equal to one by two inches. तो जो भी आपकी पैमाइश होगी, फ़र्ज़ करें ये आपकी ये लास्ट वाली पैमाइश टू फिट है, तो आप इसको जब स्केल के मुताबिक ड्रा करोगे तो ये आपकी स्केल के मुताबिक जब इसको ड्रा करोगे तो ये आपकी वन इंच आप इसको ड्रा करोगे। जो भी आपकी पैमाइश होगी उसको इस स्केल के मुताबिक आप कन्वर्ट कर लोगे। तो नेक्स्ट, तो ये PLAN of soakage pit है। इसमें ये आपका इंटरनल डायमीटर है टेन फीट थ्री इंचेस। और इसके अलावा इसको जब आप ड्रा करोगे तो इसको ना रेडियस में कन्वर्ट कर लोगे। रेडियस में कैसे कन्वर्ट करोगे कि इसको ना टू पे डिवाइड कर लोगे। जो रेडियस आएगा उसको स्केल के मुताबिक ना कन्वर्ट करके उतने रेडियस की कंपास की मदद से जो है आप ये ये इसकी इंटरनल साइड ड्रा कर लोगे, ये सर्कल यानी ड्रा कर लोगे। उसके बाद इस डायमेंशन में ना आप ये थर्टीन पॉइंट फाइव इंचज़ ये ऐड कर लोगे। उसके बाद ये वाला सर्कल ड्रा कर लोगे। उसके बाद मज़ीद जो है थर्टीन पॉइंट फाइव ये वाला भी ऐड कर लोगे, तो ये वा, ये वाला सर्कल ड्रा कर लोगे। उसके बाद ये वाला सर्कल ड्रा करने के लिए नाइन इंचज़ और ये थर्टीन पॉइंट फाइव इंचज़, ये थर्टीन पॉइंट फाइव इंचज़ और ये ten ten feet three inches ये ऐड करके जो आपकी पैमाइश आएगी उसको टू से डिवाइड कर लोगे, टू से डिवाइड करके स्केल के मुताबिक उसको कन्वर्ट करके ये ड्रा कर लोगे। उसके बाद ये आपकी डॉटेड लाइन है, ये आप जो है ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये डिमेंशन प्लस ये ये सारी डिमेंशन जो हैं आप ऐड कर लोगे तो ये आपकी टोटल ये डिमेंशन बनेगी seventeen point seventeen point two five feet, यानी सेवनटीन फीट थ्री इंचेस बनेगी। तो आप ये ड्रा कर लोगे, ये लास्ट वाला ये ड्रा कर लोगे तो ये आपका PLAN बन जाएगा। इसमें ये बाकायदा आप डिमेंशनिंग कर दोगे, नीचे लिख दोगे Plan of soakage pit. तो ये आप ये CROSS SECTION काटोगे तो ये CROSS SECTION के मुताबिक ये CROSS SECTION ड्रा करोगे। तो अब मैं आपको ड्रा करके दिखाता हूँ कि ये लाइन है बिल्कुल, ये इस लाइन के बिल्कुल अलाइन है, तो ये बिल्कुल अलाइन है, ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल इसके अलाइन है, बिल्कुल इसके अलाइन है। इस तरह से आप ना टी स्क्वायर और सेट स्क्वायर की मदद से आप ये लाइनें ट्रांसफ़र कर लोगे, ये वर्टिकल लाइनें ट्रांसफ़र करके तो ये हॉरिजॉन्टल ये लाइन लगा लोगे, ये हॉरिजॉन्टल पैमाइश दी हुई है, ये आप जो है ये आप इसकी ये आपकी फुटिंग हो जाएगी। तो इसमें आपके ये नीचे जो हैं ये कर्व हैं, ये कर्व जो है नुकीले इसलिए होते हैं कि जब आप Soakage pit बनाते हो तो आप खुदाई करके ना एक पिट बना लेते हो, गड्ढा खोद लेते हो, उसमें ये आपके आरसीसी के ना ये आप रिंग रिंग की सूरत में बना लेते हो और ये नीचे से नुकीले होते हैं तो इसके ऊपर आप ब्रिक मैसनरी शुरू कर देते हो, तो अपने वेट की वजह से ये नीचे जानी शुरू हो जाती है। तो ये PLAN ड्रॉ करने के बाद ये CROSS SECTION इसकी मदद से ये पैमाइशें वर्टिकल पैमाइशें ऐसे शिफ्ट कर लोगे, ये आपको गिवन है। तो जैसे ये आपको थ्री फीट गिवन है और ये नाइन इंच का ऑफसेट है और ये आपको टू फीट थ्री इंचज़ गिवन है और ये वाला ऑफसेट आपका थर्टीन पॉइंट फाइव इंचज़ यानी एक फुट डेढ़ इंच आपका ये ऑफसेट है, ये भी आपका डेढ़ डेढ़ फुट है। तो अब ये Soakage pit में जो फ़िल्टर बना हुआ है उसकी डिटेल बता देता हूँ आपको। तो इसमें ये आपका ये आरसीसी का आ, आ, कवर है, यानी आरसीसी की स्लैब है ये आपकी ना, इसमें यह कंक्रीट की हैचिंग करोगे आप और और इसके अलावा ये आपका इंस्पेक्शन कवर है, यहाँ से आप इसकी सफाई वगैरह के लिए या वैसे इसकी इंस्पेक्शन के लिए इस कवर को यूज़ करोगे। और ये आपके चैम ये आपके स्टेप्स हैं कि इसमें जो आपका Soakage pit है इसमें एक्सेस करने के लिए इस स्टेप्स को जो सैनिटरी वर्कर है वो यूज़ कर सकता है। और इसका ये इंटरनल डायमीटर शो किया हुआ है। ये आपका इनलेट पाइप है, सॉकेट जो आपका सेप्टिक टैंक है उसमें से ये पानी आएगा इनलेट पाइप के थ्रू ये Soakage pit में चला जाएगा। तो ये आपका पहली लेयर ये सैंड की है, तो इसकी जो पैमाइश है ये एक फुट होगी गालबन, हाँ ये एक फुट है। तो ये आपकी सैंड की लेयर एक फुट है और उसके बाद ब्रिक बेड भी एक फुट है और ये भी आपकी एक फुट है और ये आपकी जो स्लैब है ये नाइन इंचज़ की है। तो ये sand filling one feet thick आप ड्रा कर लोगे, उसके बाद ब्रिक बैलस्ट यानी ईंटों की रोड़ी ये ड्रा कर लोगे और ब्रिक बेड यानी ईंटों ये आपके आधे या पौने साइज़ के ये ईंटों के रोड़े होंगे, ये आप बना लोगे। उसके बाद ये मसामदार स्लैब है, परफोरेटेड स्लैब, तो ये मसामदार स्लैब है और उसके बाद ये आपका कोर्स एग्रीगेट है और इसके बाद ये आपके ग्रेवल्स हैं। तो ये फ़िल्टर की डिटेल ऐसे है कि जैसे ही पानी आएगा ना इसमें आपकी Soakage pit में, तो ये रेत है, रेत में से ये पानी फ़िल्टर हो जाएगा और फिर ये ईंटों की रोड़ी में आएगा, मज़ीद प्योरीफाई हो जाएगा और उसके बाद ये बड़े साइज़ के आपके जो ये ईंटों के रोड़े हैं इसमें आएगा और उसके बाद ये आपकी मसामदार स्लैब है इसमें आएगा और फिर ये आपकी कोर्स एग्रीगेट है इसमें आएगा, क्रश में आएगा, उसके बाद ये आपके ग्रेवल है इसमें आएगा और ग्रेवल से होता हुआ जब ये अर्थ है आपकी ये यानी ज़मीन है तो इसमें जाता हुआ जो ज़ेर ज़मीन पानी है उसमें मिल जाएगा। तो ये यानी सबसे पहले हमने जो आपका सेप्टिक टैंक में से जो पानी आया उसको हमने इनलेट के थ्रू इसमें ऐड किया, इसमें फ़िल्टर जो उसकी फ़िल्टर लगा हुआ था उसमें से होता हुआ ज़मीनी पानी के साथ मिला दिया। इस तरह ये निस्बतन साफ़ होकर ज़मीनी पानी के साथ चला गया। इस तरह से जो हमारा एक नेचुरल रिसोर्स है वो आपका ज़्यादा ख़राब नहीं होता। तो इसमें बाकी ये जो ये आपकी वाल हैं ये ब्रिक मैसनरी का हैच करना है, ये ब्रिक मैसनरी की बनी हुई है। ये आपका कर्ब है, ये आपका नीचे से ये नुकीला इसलिए होता है ताकि आप जो ब्रिक मैसनरी ये बना के जब रिंग की सूरत में बना के इसके ऊपर ब्रिक मैसनरी करते हो तो ये अपने वज़न की वजह से नीचे जाना शुरू कर देता है। यहाँ से आप मिट्टी हटाते जाते हो तो इस तरह से ये खुद ब खुद नीचे जाता जाता है। जितनी गहराई तक जाना हो नीचे ये आप जो है एक जगह मसामदार स्लैब बना दोगे या फिर इसको ऐसे ही रहने दोगे। तो ये आपका Soakage pit है, इसको बाज़ का Soakage well भी कहते हैं। तो ये आपकी ये पैमाइश दो फिट है, ये आपकी छः फिट है, ये भी छः फिट है और ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये बारह फिट है आपकी। ये आपके ग्राउंड लेवल से लेकर जिसको ये जो आपका कवर है आरसीसी का, इसके ये नीचे वाला जो पोर्शन नेज है यहाँ तक एक फुट छः इंच है। तो ये ओवरऑल ये आपका Cross SECTION था Soakage pit का। और आपने शीट पे जब ड्रा करना है दोनों को इस तरह से बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने ड्रा करना है और इसका जो PLAN है इससे ये आपने पैमाइशें ऊपर शिफ्ट करनी है। तो ये अब PLAN में भी ये आपका ये दिखाया गया है, ये आपका इनलेट पाइप जो है ना, ये चूँकि ज़मीन में दबा हुआ है इस वजह से ये ग्राउंड लेवल से ये नीचे है, इस वजह से ये डॉटेड में है। ये आपका कवर है, ये आपका कवर ये दिखाया गया बिल्कुल उसी उसके बिल्कुल अलाइन है ये। तो इस तरह से ये आप अपनी ड्राइंग शीट मुकम्मल कर लोगे। किसी किस्म का कोई सवाल होगा तो आप मुझसे आप मुझसे व्हाट्सएप पे राब्ता कर सकते हैं या आप यूट्यूब पे कमेंट भी कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मैं अवेलेबल हूँगा, आपको इंशाल्लाह ज़रूर गाइड करूँगा। तो आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।